This video is sponsored by V-Guard.
हिसाब किताब देंगे। तो आपकी सरकार मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में MSP से 600 से 900 रुपए पर क्विंटल ज्यादा फसल का दाम देगी, जहां चुनाव है। लेकिन पूरे देश में MSP की गारंटी कानून नहीं बनेगा। वहां 12,000 दिए जाएंगे अगर सत्ता में आएंगे, लेकिन देश के किसान को नहीं देंगे। लेकिन Abhay Dubey, ये ज्यूरिसडिक्शन तो आपके पास भी नहीं है कि आप केंद्र की, केंद्र के अधिकार को वॉयलेट करें और MSP की गारंटी दे दें राज्य में।
गरिमा जी जवाब दे दूं इस बात का?
It's not under state jurisdiction.
आ, गरिजा, गरिमा जी, मैं साधुवाद देता हूं कि आपने इस विषय पर परिचर्चा आयोजित की और देश के करोड़ों दर्शक जो गरिमा जी जैसी मूर्धन्य पत्रकार का शो देख रहे हैं वो बहुत गौर से सुने कि कैसे भारतीय जनता पार्टी की सरकार के केंद्रीय मंत्री देश के सामने झूठ बोलते हैं और भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता देश के सामने झूठ बोलते हैं। गजेंद्र सिंह शेखावत साहब, आप जब कृषि के कानून लाए थे तो आपने क्या कहा था? जब ये सवाल खड़ा किया गया कि एग्रीकल्चर स्टेट सब्जेक्ट है तो आपने कहा कि
Rahul, Rahul.
तन के साथ मन को जगाओ वी गार्ड वाटर हीटर्स के संग। We guard.
ये देश की जो संविधान की सेवन शेड्यूल की कॉन्करेंट लिस्ट है, अर्थात जिसमें केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं, उस एंट्री नंबर 33 व्यापार के तहत हम ये कानून लेकर आए हैं। तो महोदय, समर्थन मूल्य देने का अधिकार, कानूनी जामा पहनाने का अधिकार उसी एंट्री 33 के तहत राज्यों को भी है। ये कान खोलकर सुन लीजिए।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी की सरकारों को राज्य में हराइए और समर्थन मूल्य के कानून की गारंटी पाइए। दूसरी बात, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता कह रहे हैं 12 करोड़ किसानों को सम्मान निधि दे रहे हैं। कितनी शर्मनाक बात है। खुद पीआईबी ने प्रेस रिलीज जारी करके बताया कि 8 करोड़ लोगों को हम ये दे रहे हैं, जबकि एग्रीकल्चर सेंसस में इन किसानों की संख्या 14 करोड़ पैंसठ लाख है।
हम्म आऊंगी डॉक्टर गुरु।
तेरहवीं किस्त जो दी थी उससे चौदह उससे चौदहवीं किस्त में 2 करोड़ 15 लाख किसान कम कर दिए।
हम्म हम्म
अब इन्होंने कहा कि देख लीजिए डेटा कितना प्रिक्योरमेंट करते हैं, तो मैं भी इनको जरा थोड़ा सा इनके डेटा पर प्रकाश डाल दूं कि दालें जो है 2022-23 में उसके उत्पादन का हमने 0.43% खरीदी है। अभी ज्वार बाजरा की बात कर रहे थे, जो मोटा अनाज है वो 0.26% खरीदी है, 276 लाख टन का प्रोडक्शन दाल का था और 491 लाख टन मोटे अनाज का था।
हम्म
तो ये सच्चाई है कि कितनी खरीद रहे हैं। दूसरी बड़ी बात एक और,
लेकिन Abhay Dubey, एक सच्चाई एक और भी है क्या अभय जी? स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट जो अब आप 2023 में लागू करने की बात कह रहे हैं, वो तो 2006 में आ गई थी।
यूपीए ने सरकार चलाई उसके बाद तकरीबन आठ साल।
बहुत अच्छा सवाल आपने किया। मुखरता से फिर ये मांग क्यों नहीं उठी? हाँ, मैं मानता हूँ कि उस सरकार को भी ये दाम देने चाहिए थे, मगर क्यों नहीं उठी?
हाँ।
क्योंकि मोदी जी ने लागत मूल्य पच्चीस हजार रुपए हेक्टेयर बढ़ा दिया। पंद्रह करोड़ हेक्टेयर में खेती होती है, दो लाख छियासी हजार करोड़ रुपए हर साल किसान की जेब से खींच लेते हैं प्रधानमंत्री जी।
हम्म।
डीजल के भाव बढ़ाकर कीटनाशक, कृषि यंत्रों, ट्रैक्टर बारह से अठारह प्रतिशत जीएसटी लगा दिया, खाद तक पर लगा दिया।
नहीं, तब तो लेकिन कोई मजबूरी नहीं थी।
किसान को, मैं वही तो कह रहा हूं कि मुखरता से ये बात तब क्यों नहीं उठी। हाँ, मैं ये मानता हूं, लेकिन आज भी हम दे रहे हैं। अब मैं आपको एक दो उदाहरण और छोटे से देता हूं। देखिए, आपने बताया गेहूं का जो समर्थन मूल्य घोषित किया है इन्होंने बाईस सौ पिचहत्तर रुपए। प्रधानमंत्री जी, आपके गुजरात के प्रांत ने सीएसीपी को चिट्ठी लिखी थी, उसने कहा साहब अड़तीस सौ पचास रुपए गेहूं का समर्थन मूल्य कीजिएगा, हमारी यहाँ लागत पूरी नहीं होती।
हम्म।
क्या कारण है कि आप जब किसान सम्मान निधि देते हैं उसके बावजूद भी लागत नहीं निकल रही प्रधानमंत्री जी, क्योंकि आपने खेती की लागत बढ़ा दी। आपके महाराष्ट्र प्रांत ने सुझाव दिया कि इकतालीस सौ इकतीस रुपए हमको गेहूं का समर्थन मूल्य दीजिएगा, हमारी लागत नहीं निकलती। मेरे पास सारी रबी की क्रॉप के जो सीएसीपी को सिफारिशें भेजी आपके शासित प्रांतों ने, उसने ये बातें कही, क्यों कहनी पड़ी प्रधानमंत्री जी?
हम्म।
मैं दो तीन छोटे उदाहरण और देता हूं। ये बात गलत है, मैं गरिमा जी आपको भी दुरुस्त करना चाहता हूं। 2014 का नोटिफिकेशन सरकार ने विड्रॉ नहीं किया, जिस पर उसमें बोनस देने पर प्रतिबंध लगाया था।
हम्म। नहीं नहीं, भूपेश बघेल की चिट्ठी है Abhay Dubey.
हमारे प्रांतों की सरकार, हमारी प्रा...
नहीं नहीं, मेरे पास भूपेश बघेल की चिट्ठी है।
सुनिए,
भूपेश बघेल ने प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखी कि भाई आपने तो खुद राज्यों को बोनस देने से रोका, चौदह में रोक लगा दी, सोलह सत्रह में रोक हटा दी और फिर उन्नीस में रोक लगा दी।
अरे सुन सुन तो लीजिए।
भूपेश बघेल की चिट्ठी मेरे पास है।
नहीं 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 नहीं, भूपेश बघेल जी ने ये कहा कि आपने जो रोक लगाई थी उसमें नुकसान क्या हुआ।
हम्म हम्म हम्म
जैसे अगर भूपेश बघेल पच्चीस सौ रुपए में खरीदते हैं, मध्य प्रदेश में जब हमारी सरकार थी तो हम लोगों ने बोनस दिया, प्रधानमंत्री जी ने सात लाख मीट्रिक टन गेहूं का पैसा नहीं दिया हमारा, कहा कि आपने बोनस दिया है इसलिए मैं आपका जो पीडीएस में जितना लगता है उनतीस लाख मीट्रिक टन उसका ही पैसा दूंगा, उसके ऊपर पैसा नहीं दूंगा।
हम्म।
तो ये दुर्भावना congress शासित राज्यों से प्रदर्शित करते हैं। मैं पूछना चाहता हूं अभी
तो कुल मिलाकर पॉलिटिकल गेम ही चल रहा है Abhay Dubey. आपको भी आठ बरस बाद याद आया, लेकिन मैं लौटूंगी, मैं लौट, उससे भी ज्यादा हुआ, उससे भी, सॉरी, हाँ।
नहीं, हम तो हम तो हम तो नहीं, देखिए, अगर आप अगर आप सत्ताईस अट्ठाईस मिनट भारतीय जनता पार्टी को देते हैं तो कम से कम दस सेकंड बीस सेकंड और दीजिए हमको।
हम्म हम्म कैरी ऑन Abhay Dubey, carry on.
हम ये कहना चाहते हैं कि प्रधानमंत्री जी ने दो तीन वादे, अभी ये कह रहे थे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, गुजरात ने क्यों बंद कर दी? चालीस हज़ार करोड़ रुपए का मुनाफा कमाया है निजी कंपनियों ने प्रधानमंत्री जी।
हम्म।
छह प्रांतों ने उसको एक के बाद एक बंद कर दी। प्रधानमंत्री ने कहा, पीएम आशा स्कीम लेकर आए हम। हम जहाँ प्राइस डिफिशियंसी होगी, बाज़ार में भाव कम होंगे तो हम किसानों को सीधा पैसा देंगे। 500 करोड़ रुपए का प्रोविज़न रखा, एक करोड़ रुपए रिवाइज एस्टिमेट में किया और एक भी पैसा खर्च नहीं किया। कृषि बजट की आखिरी सच्चाई बता दूँ कि जो 19-20 में कुल बजट का 4.61 परसेंट था, वो 2.68 परसेंट मोदी जी कर दिया है घटाकर आपने।
हम्म।
ये ढिंडोरा पीटना बंद कीजिए और तीन साल में 78,000 करोड़ सरेंडर कर दिए आपने, ये एग्रीकल्चर कमेटी ने बताया।
टोटल बजट है एक लाख उनतीस हज़ार करोड़ का कृषि का। ठीक है, ये पिछली चर्चा में देवेंद्र शर्मा ने भी एक आंकड़ा रखा था। देवेंद्र जी, आ रही हूं मैं, Abhay Dubey, मैं लौटूंगी।
This video is sponsored by V-Guard.